Colors TV के सीरियल Spy Bahu में हमने अब तक देखा कि योहान की मां की बरसी पर पंडित जी नॉनवेज देखकर गुस्सा होकर निकल जाते हैं। आगे योहान को सेजल के हाथ पर हल्दी दिखती है और वो सेजल पर इल्ज़ाम डाल देता है। आगे सेजल कहती है उसका हाथ कट गया था और इसीलिए उसने हल्दी लगाई थी, पर योहान नहीं मानता है। आगे योहान सेजल को बाहर लेकर जाता है और उसे चेन से बांध देता है और सेजल भीख मांगती है कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया है, पर योहान नहीं मानता है। आगे सेजल मन ही मन योहान की माँ से कहती है, आपके जाने के बाद आपके परिवार ने कभी एक साथ बैठकर खाना नहीं खाया होगा, तो देखना आज खास आपके लिए मैं आपके सभी घर वालों को डाइनिंग टेबल पर इकट्ठा करके रहूंगी। खुद योहान सर भी आएंगे, जिनके लिए वीरा मैडम रोज़ डाइनिंग टेबल पर इंतज़ार करती हैं। आगे योहान, दृष्टि, शेर और अरुण के कमरे में एक चिट्ठी होती है और वो लेटर योहान की माँ की तरफ से होता है और उसमें लिखा होता है कि सबको मिलकर खाना खाना है आज। आगे वो लेटर और कोई नहीं, सेजल ने ही लिखा होता है। आगे सारे लोग डाइनिंग टेबल पर इकट्ठा बैठते हैं खाना खाने, पर अचानक से क्रिश पैसों की बात निकालता है और माहौल ख़राब हो जाता है। और आगे योहान को गुस्सा आता है और वो टेबल से उठकर जाता है और सबको बहुत सुनाता है। आगे योहान वीरा से कहती है कि ये सब के लिए आपने मुझे लेटर देकर बुलाया था, पर वीरा कहती है मैंने कोई लेटर नहीं भेजा। आगे पता चलता है कि सेजल ने सबको लेटर भेजा था। अब देखना ये होगा कि क्या सेजल के लिए रहम खाएगा योहान। जानने के लिए देखना ना भूले Spy Bahu. टेलीविज़न के Latest अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।